Hello everyone and welcome back to AD Technovation. I am Amit. आज के इस इंटरेस्टिंग यूजफुल वीडियो में हम जानेंगे Microsoft national career services NCS जो कि Govt Of India का है और भारत सरकार इन और Ministry of Labour and Employment Government of India के द्वारा लॉन्च किए गए एक इनिशिएटिव के बारे में। ये इनिशिएटिव यूथ के लिए है और यहाँ पर इस इनिशिएटिव में आपको job oriented free online training करने का मौका मिलेगा। सो, इस प्रोग्राम का नाम है Microsoft Digisaksham. इस प्रोग्राम के अंतर्गत ये आप लोगों को मौका मिलेगा कि आप यहाँ पर फ्री में Online Training कर पाएंगे उन मॉड्यूल्स के द्वारा, उन कोर्सेज के द्वारा जो कि Microsoft ने डिजाइन किए हैं या Microsoft का कंटेंट है। सो, इसमें कोई भी अप्लाई कर सकता है, सबके लिए अवेलेबल है ये अपॉर्चुनिटी। कहाँ से अप्लाई करना है, कैसे अप्लाई करना है, पूरी प्रोसेस इस वीडियो में आपको जानने मिलेगी। सो वीडियो को एंड तक आप जरूर देखिए और इस वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन को दूसरों से शेयर जरूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल बटन जरूर प्रेस कीजिएगा। चलिए चलते हैं इस इन्फॉर्मेशन की तरफ। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट अपडेट आप लोगों से शेयर करना है। Relevel के जो, अ, टेस्ट के स्लॉट्स हैं वो ओपन हैं अभी, आप जाकर इसके लिए फ्री में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और यहाँ पर Relevel पर जो जॉब्स अब इस मंथ में अवेलेबल होंगी उनकी इन्फॉर्मेशन मैं लगातार आप लोगों से आ-, आगे आने वाले वीडियोस में क्विक अपडेट्स के माध्यम से शेयर करूंगा। आज दो, अ, जॉब अपडेट मैं आप लोगों को, को यहाँ पर शेयर कर रहा हूँ Relevel पर, अ, जो है अवेलेबल। ये दो बड़ी कंपनीज अभी हायरिंग कर रही हैं, Vedantu और Urban कंपनी। ये दोनों ही बड़ी फेमस कंपनी है। Package up to 15 lakh है, तो अच्छा खासा पैकेज है। इसके लिए रिक्वायरमेंट है, पोस्ट जो है वो है बिजनेस डेवलपमेंट की और यहाँ पर ये फ्रेशर्स के लिए अवेलेबल है। कोई प्रायर एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट नहीं है, डिग्री की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। आपको अगर कुछ चाहिए तो नेसेसरी स्किल्स जो इस टाइप की जॉब के लिए होती हैं, तो ये अपॉर्चुनिटी यहाँ पर अवेलेबल है, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पर Relevel dot com पर जाकर रजिस्टर करना है। रजिस्टर करने के बाद आपको अपना वीडियो रिज्यूम अपलोड करना है। 30 सेकंड का एक वीडियो रिज्यूम होगा जिसमें आपको अपना नाम, क्वालिफिकेशन डिटेल्स वगैरह देनी है, जो कि आपके वेरिफिकेशन पर्पस के लिए है और इसे आगे जरूरत पड़ने पर कंपनी से शेयर किया जाएगा आपकी परमिशन के साथ। ये करने के बाद आपको अपने क्वालिफाइंग राउंड जो क्लियर करने होंगे, टेस्ट, अ, आप जो शेड्यूल करेंगे उसके बाद, और जब आप सारे क्वालिफाइंग राउंड्स क्लियर कर लेते हैं आपको एक स्कोर मिलता है। 700 से ज़्यादा स्कोर होने पर आपको यहाँ पर आपकी प्रोफाइल के साथ इस स्कोर को कंपनीज को भेजा जाता है और वो आपको हायर करने के लिए कॉल करती हैं इंटरव्यू के लिए, फाइनल इंटरव्यू के लिए, और 15 दिनों के अंदर आपको यहाँ पर जॉब पाने का मौका मिल जाता है। सो इस टेस्ट को आप दोबारा भी दे सकते हैं अगर एक बार आपका अच्छा स्कोर नहीं आता तो। सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में, गो एंड चेक।
Now we will move forward to Microsoft Digisaksham, इसके बारे में जानते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल, जैसा मैंने आपको बताया, Microsoft Digisaksham जो प्रोग्राम है, बेसिकली ये जो प्रोग्राम है Microsoft NCS, National Career Services, Government of India and Ministry of Labour and Employment का ज्वाइंट एफर्ट है। अब इस प्रोजेक्ट की डिटेल क्या है ये मैं आपको बता देता हूँ, कैसे आपको रजिस्टर करना है वो हम जानेंगे। सो, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, इसके बारे में ये लिखा गया है कि ये बेसिकली एक ऐसा प्रोग्राम है जो यूथ को ट्रेन करने के लिए बनाया गया है, जो आज की डिमांडिंग चीज़ें हैं उनसे रिलेटेड टॉपिक्स पर, उन कोर्सेज पर आपको ट्रेनिंग दी जाएगी, जिससे आपको जॉब पाने की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा होगी। सो ये यहाँ पर इस प्रोग्राम के बारे में लिखा गया है। रूरल और सेमी रूरल सिटीज़ को के जो यूथ हैं उनके लिए और भी ज़्यादा फायदेमंद होगा, ये बताया गया है। इसके अलावा यहाँ पर जो ट्रेनिंग आपको मिलेगी वो इन कोर्सेज पर आपको देखने मिलेगी। इसके अलावा और भी कोर्सेज ऐड किए जा सकते हैं, फिलहाल ये अवेलेबल हैं। सो एक्सेल है, पाइथन है, एजोर है, जावा है और इसके अलावा सिक्योरिटी फंडामेंटल्स के कोर्सेज हैं। तो Microsoft ने इनको बनाया है, तो आप लोगों को ज़बरदस्त नॉलेज मिलेगी यहाँ पर। अब इस प्रोग्राम को लेकर रजिस्ट्रेशन किसको करना है, कैसे करना है, वो हम समझते हैं। कोई भी रजिस्टर कर सकता है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन हम प्रोसेस समझते हैं कि आपके लिए आपको कैसे रजिस्टर करना है, यहाँ पर क्या प्रोसेस रहेगी। Let's go for it. So इस पर्टिकुलर प्रोग्राम को रजिस्टर करने के लिए आपको Microsoft Digisaksham program के लिए रजिस्टर करने के लिए आपको जाना होगा ncs की वेबसाइट पर, नेशनल करियर सर्विसेज। आप लोगों ने इसके बारे में ज़रूर सुना होगा पहले भी। ये बेसिकली एक Govt Of India का जॉब पोर्टल है जहां पर सभी तरह की जॉब्स अवेलेबल होती हैं। यहीं पर आप जाएंगे और अगर आप देखेंगे यहाँ पर एक टैब है Microsoft Digisaksham, आप देख सकते हैं। मैं इस पर क्लिक करता हूं तो यहाँ पर जब मैं इस पर क्लिक करता हूं तो यहाँ पर आपको ये थोड़ी देर में एक विंडो ओपन करता है और इस तरह की विंडो आप आ जाती है आपके सामने। यहाँ पर लिखा हुआ है कि DigiSaksham क्या है और इसकी सारी चीज़ें बताई गई हैं और ये सब बताया गया है कि कौन-कौन से कोर्सेज यहाँ पर अवेलेबल हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा जॉब ओरिएंटेड कोर्सेज रहेंगे। तो अब यहाँ पर एक ऑप्शन दिखता है आपको रजिस्टर करने का तरीका बता रहा हूँ, ध्यान से समझ लें। Click here to order to undertake the training, यानी कि अगर आप ट्रेनिंग लेना चाहते हैं यहाँ से तो Microsoft की इस DigiSaksham program में तो यहाँ क्लिक कीजिए। तो जब आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने नेक्स्ट पेज खुलेगा। अब इस नेक्स्ट पेज पे आएगा लॉगिन और पासवर्ड डालने का विंडो। लेकिन यहाँ पे मैं बता दूं, जो लोग ncs पर रजिस्टर नहीं हैं उन लोगों को यहाँ पर करना होगा साइन अप। अगर आप नए हैं, अगर आपने नेशनल करियर सर्विसेज के पेज पर इस वेबसाइट पर अकाउंट नहीं बनाया है तो फ्री में अकाउंट बन जाता है। तो अगर आपका अकाउंट नहीं है तो यहाँ साइन अप के बटन पर क्लिक करना है। अगर आपका अकाउंट है ऑलरेडी तो लॉग इन कर लेना है अपनी डिटेल्स डालकर, नहीं तो यहाँ पर साइन अप के लिए बटन पर आप क्लिक करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर अगला पेज खुल जाएगा और जहाँ पर जाकर आप अपनी सारी डिटेल्स को भरकर रजिस्टर कर सकते हैं। और यहाँ पर रजिस्टर करने में कोई नुकसान नहीं है, गवर्नमेंट का पोर्टल है, आपको जॉब सर्च करने का भी मौका मिलता है यहाँ से, तो आप इसमें बेफिक्र होकर रजिस्टर कर सकते हैं। सारी डिटेल्स डालकर आप यहाँ पर रजिस्टर कर लीजिएगा। जब आप रजिस्टर कर लेते हैं इसके बाद आप यहाँ पर लॉगिन करेंगे जैसा मैंने बताया, और लॉगिन करने के बाद आपको जो विंडो आएगी वो मैं आपको शो करता हूँ यहाँ पर।
सो, जब आप लॉगिन करेंगे ncs के आईडी पासवर्ड से यहाँ पर, तो इस टाइप का एक डिस्क्लेमर आएगा कि अब आपको दूसरी वेबसाइट पर लेकर जाया जा रहा है, तो आपको कंटिन्यू का बटन यहाँ पर दबा देना है। इस टाइप का एक मैसेज आएगा। ओके, आगे जब आप बढ़ेंगे यहाँ पर तो इस तरह के पोर्टल पर पहुंचेंगे जो कि DIGISAKSHAM का ही पोर्टल है, जहां से आप अपने कोर्सेज को कंप्लीट करेंगे या उस ट्रेनिंग को कंप्लीट करेंगे जो Microsoft ने डिजाइन की है। ठीक है, तो जैसे ही आप यहाँ पर पहुंचते हैं आपको एक बार और साइन इन करना होगा। आपको अपने ncs का यानी कि National carrer services का जो आपने रजिस्टर किया है वही पासवर्ड और आईडी यहाँ पर डालना होगा, यूजर आईडी डालना होगा सेम टू सेम। वो डालने के बाद जब आप अंदर पहुंच जाते हैं तो इस तरह से आप देख सकते हैं स्क्रीन पर आपको कोर्सेज दिखाई देने लग जाएंगे, कोर्सेज की लाइब्रेरी दिखाई देने लग जाएगी। इन कोर्सेज को, इन ट्रेनिंग को, इन ऑनलाइन ट्रेनिंग्स को आप फ्री में कर सकते हैं। आपको पता ही है कि एक्सेल है, एचटीएमएल है या इस टाइप की जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिनसे जॉब पाना बहुत आसान हो जाता है, जिसकी डिमांड बहुत है, वो कोर्सेज हैं। तो आप ज़रूर इसको कीजिएगा अगर आप कर सकते हैं तो, आप इसके काबिल हैं तो, और नहीं तो दूसरों से शेयर कीजिएगा, ये किसी न किसी के बहुत काम आने वाला है। तो इनको कंप्लीट कर सकते हैं कोर्सेज को, इस तरह से ये कंप्लीट हो जाएंगे आपके कोर्सेज, आपको ये फ्री में ट्रेनिंग करने का मौका मिलेगा Microsoft के जरिए डिजाइन किए गए कोर्सेज के द्वारा और गवर्नमेंट के इस इनिशिएटिव के द्वारा। सो बेसिकली ये प्रोसेस है, आपको समझ में आ गए होंगे। फिर भी आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट कर सकते हैं और आप इस चीज़ का बेनिफिट ज़रूर लीजिए because it is a great great opportunity for all of you. तो don't forget to like and share this this important update and information so that ये काफ़ी लोगों की हेल्प करेगा। So this is my suggestion to you. आप इसको लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह के और वीडियोस के लिए, और आगे भी आपको अपडेट मिलते रहेंगे, उसके लिए बेल बटन जरूर प्रेस कीजिएगा। So that's it everyone, I will see you in the next video. All the best, take care.